जोतेश शाष्ट्र के मुताबिख ब्यक्ति की कुण्डली से उसके आने वाले समय के बारे में आसानी से पता लगाय जा सकता है ब्यक्ति को अपने आने वाले समय में सफलता प्राप्त होगी या फिर नहीं उस ब्यक्ति को किनकिन परिष्थितियों से गुजरना पड़ेगा ऐसे ही बहुत सी बाते हैं जो हम इंसान की कुंडली से पता लगा सकते हैं ग्रह नशत्रों में बदलाव होने की वज़ा से इसका प्रभाव ब्यक्ति के जीवन में भी पड़ता है ग्रहों की चाल अगर ठीक इस्तिती में हो तो ब्यक्ति के जीवन में खुशियां आती हैं लेकिन वहीं अगर ग्रहों की चाल ठीक इस्तिती में ना हो तो ब्यक्ति को अपने जीवन में बहुत से दुखों का सामना भी करना पड़ता है बदलाव प्रकृती का नियम है और ये समय के साथ साथ बदलता भी रहता है वहीं जोती शाहस्त्र के अनुसार आज से कुछ ऐसी राश्या हैं जिनका भाग्य चमकने वाला है और इनको भारी धनलाब होने की संभावना भी बन रही है आज हम आपको इस खावर के माध्यम से उन्ही राश्यों के बारे में आपको बताने वाले हैं जिनको अपने भाग्य का साथ मिलने वाला है तो चलिए आपको बताते हैं उन भाग्य शाली तीन राश्यों के बारे में पहला मिथुन डाशी मिथुन डाशी वाले ब्यक्तियों का आने वाला समय बहुत एक खुशहाली पुर्वक ब्यतीत होने वाला है शारिरिक और मानसिक चिंताएं दूर होंगी आप किसी खास ब्यक्ति से मुलाकात भी कर सकते हैं जिसकी वज़ा से आपको आने वाले समय में लाभ प्राप्थ होगा, आपको अपनी सेहत का ध्यान भी रखना होगा, फिजूल खर्ची होने की संभावना बन रही है। दूसरा मकर राशी मकर राशी वाले व्यक्तियों का आज से समय बहुत ही शुब रहने वाला है। इस राशी वाले व्यक्तियों को आफिस से संबंधित कारे के लिए कहीं यात्रा भी करनी पड़ सकती है, और आपके परिवार का कोई भी मेंबर आपको कोई खुश खबरी दे सकता है, जिसकी वज़ा से आपका मन बहुत ही प्रसन रहेगा, कारे भार होने की वज़ा से आप ब्यापार के शेत्र में नए नए औसर प्राप्थ होंगे, इनके सफलता मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं, आप अपनी मेहनत के बलबूते पर सफलता हासिल करेंगे, और आपका स्वास्त भी ठीक बना रहेगा, नेक्ट्ट नाइन स्प्रिचुल से बिनितराइक रिपो कर दो